हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं vivo Y19 mobile में ringtone मोबाइल में कैसे लगाया जाता है। और दोस्तों इसके साथ साथ मैं ये भी आप लोगों को बताऊंगा कि ringtone में एम पी थ्री म्यूजिक कैसे लगाया जाएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहले नंबर पे आप लोगों को करना क्या होगा दोस्तों, मोबाइल की दोस्तों जो सेटिंग आती है, मोबाइल की सेटिंग को आप लोगों को ओपन कर लेना है। तो दोस्तों मैं सेटिंग फटाफट ओपन कर लेता हूँ। सेटिंग ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इसी ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए आप लोगों को दो ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिलेंगे, SIM one incoming call ringtone, उसके बाद SIM two incoming call ringtone. मतलब अगर आप सिम वन पे ringtone लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, अगर आप सिम टू पे लगाना चाहते हैं तो उस पर भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को सिम वन पे लगा कर दिखाऊँगा। तो दोस्तों आप लोगों को करना क्या है, जिस पे आप लोगों को लगाना है उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी ringtone आ जाएंगी, तो आप एक एक क्लिक करके दोस्तों आप सुन सकते हैं, क्योंकि मैं दोस्तों इस पर चला नहीं सकता हूँ, ये दोस्तों copyright क्लेम आ जाएगा हमारे वीडियो पे। तो दोस्तों आप यहाँ पर सुन लीजिए। अगर दोस्तों आप कोई एम पी थ्री की दोस्तों म्यूजिक आप अपने मोबाइल में लगाना चाहते हैं तो वो भी दोस्तों बड़ी ही आसान तरीके से लगा सकते हैं। आप लोगों को सबसे ऊपर जाना है, उसके बाद कस्टम ringtone का ऑप्शन मिलेगा, इस पर दोस्तों आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए कस्टम ringtone का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों। उसके बाद दोस्तों जितने भी आपके एम पी थ्री में दोस्तों गाने हैं टोटल यहाँ पर दोस्तों आ जाएंगे। तो दोस्तों जिस गाने को आप अपने ringtone में लगाना चाहते हैं तो दोस्तों उसी पे आप क्लिक कर दोगे तो दोस्तों आपके मोबाइल में वो ringtone लग जाएगी। तो दोस्तों मैं इसी में का एक लगाऊंगा। तो दोस्तों मैंने इस पर क्लिक किया तो दोस्तों ये ringtone हमारे मोबाइल में लग चुकी है। तो दोस्तों इस प्रकार से दोस्तों आप vivo Y19 mobile में ringtone लगा सकते हो म्यूजिक वाली, और दोस्तों जो फ़ोन के साथ आती हैं वो भी लगा सकते हो। तो दोस्तों अगर आप हमसे कोई सवाल पूछना चाहते हैं या दोस्तों बात करना चाहते हैं तो दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप फॉलो करके कोई भी सवाल आप हमसे पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, बाय बाय सभी को।